बेटे अरजुन कपूर की वज़ा से स्टेच पर रो पड़े बोनी कपूर। देखती रह गई बेटे की गल्फ्रेंड मलाइका। होने वाले ससुर को रोता हुआ निहारती रह गई एक्ट्रेस। बेटे अरजुन कपूर की वज़ा से बोनी कपूर स्टेच पर फूट पहली बार ऐसा हुआ जब लोगों ने मलाइका और बोनी कपूर को एक साथ एक शो में देखा ये बात किसी से छिपी नहीं है कि तलाक शुदा मलाइका बोनी कपूर के बेटे अरजुन कपूर की गल्फरेंड है हलाकि इससे पहले कभी मलाइका और बोनी कपूर एक साथ नजर नहीं आए जलक दिखलाजा के सेट पर बोनी कपूर गेस्ट बन कर पहुँचे थे और यहां वो फूट फूट कर अपने बेटे अरजुन कपूर की वज़ा से रो पड़े जलक दिखलाजा के आने वाले एपिसोड का एक नया प्रोमो सामने आया है जिसमें शो के होस्ट रिद्विक धनजानी बोनी कपूर से कहते हैं कि उनके लिए एक गिफ्ट है इसके बाद स्क्रीन पर एक वीडियो प्ले होता है जिसमें अरजुन कपूर अपने पिता बोनी कपूर को मैसेज देते हैं इस मैसेज में अरजुन कहते हैं कि उनके पिता इस दुनिया के सेलफलेस इंसान है जो खुद के बारे में ना सोच कर दूसरों की खुशियों के बारे में पहले सोचते हैं बेटे का ये मैसेज देखकर बोनी कपूर की आखों में आसू आ जाते हैं शोकी जजज फराखान बोनी कपूर को रोता देखकर उनके आसू पोस्ती हैं वहीं दूसरी जज मलाइका, अरजुन और बोनी का ये अनुखा प्यार देखकर बहुत खुश होती है बोनी को रोता देखकर उनके मुँसे प्यार से ओव भी निकल जाता है इस दोरान बाकी मौजुद लोग भी इमोशनल हो जाते हैं ऐसा पहली बार हुआ है जब मलाइका बोनी कापूर के साथ नजर आई है कोई नहीं जानता कि बोनी कापूर का मलाइका के साथ कैसा रिष्टा है लेकिन इहाँ जिस तरह से मलाइका ने अरजुन और बोनी कापूर के प्यार पर रियक्ट किया उसे देखकर लगता है कि मलाइका के बोनी के साथ बहुत अच्छे रिष्टे हैं हाला कि अभी तक मलाइका बोनी कपूर के घर की बहु नहीं बनी है लोगों को इस दिन का इंतिजार है जब मलाइका और अरजुन शादी करेंगे बीरे रिपोर्ट बॉलीबूर्ट पे चर्चा